जय हिंद, नमस्कार, मैं सत्येंद्र कुमार यादव। तो साथियों, आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या उत्तर प्रदेश में लेखपाल की नई भर्ती आने वाली है। एक नोटिस वायरल हो रहा है, तो नई भर्ती आएगी तो कितनी भर्ती आएगी, कब आएगी, किस पे आएगी, पेट 2023 पे आएगी कि 22 पे आएगी कि 24 पे फिर पेट होगा, या फिर अब 24 में तो टाइम ओवर हो गया कि 25 के पेट पे आएगी। इस सब बातों को आपके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आप लोग जानते ही हैं बारह सौ बासठ की टाइपिंग होनी है, उसके बाद वीपीओ का एग्जाम होना है, बहुत सारी प्रोसेस लगी हुई है। सरकार स्लो मोशन में काम कर रही है। मेरा भी टाइपिंग है, जो पुराने स्टूडेंट्स मुझे जानते हैं वो अच्छे से जानते हैं। तो उसमें आपको बता दूं कि कितनी वैकेंसी आएगी। पहले तो सैंतालीस सौ वैकेंसी का अध्याचन खाली था, इसमें जो नई वैकेंसी की ज्वाइनिंग हुई इसमें अठारह उन्नीस सौ बच्चों ने छोड़ दिया क्योंकि उनका कहीं अच्छे जगह पर हो गया था। फिर उसके बाद और बच्चे छोड़ेंगे, जो ग्राम विकास अधिकारी का ज्वाइनिंग होगा तो और बच्चे छोड़ेंगे 500 के आसपास लगभग, मुझे उम्मीद है कि छोड़ेंगे, क्योंकि हाई हाईलाइटेड बच्चों का ही बढ़िया नौकरी होता है। तो ये दो हज़ार बाईस सौ के अप्रॉक्स ये सीट और बढ़ जाएगी, यानी लगभग सैंतालीस और बाईस तेईस सौ जोड़ देंगे तो छः हज़ार पाँच दो सात हज़ार, सात हज़ार प्लस ही आएगी वैकेंसी जो आएगी। तो जो ये वैकेंसी आएगी पेट 2023 पे संभावना 90 परसेंट है, और नहीं तो अगर थोड़ी सी लेट हो गई वैकेंसी तो चुनाव के समय अगर आ रही है, मान लो 2026 का चुनाव का सत्ताईस में चुनाव होना है तो 2026 में अगर आ रही है तो पेट हटा दिया जाएगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा लड़कों को मौका मिलेगा और सरकार उससे वोट लेने के चक्कर में रहेगी और कुछ अर्निंग भी होगी। तो इस तरह से ये पेट 2023 के भर्ती आने वाली है 100 परसेंट। अगर जिसके 25 नंबर भी हैं पेट में तो सेलेक्टेड हो जाएंगे मेंस के लिए। तो जो भी आपके पास अगर आप तैयारी करते हैं UPSSSC की तो अपना धैर्य बना करके लगे रहें। साथ में अगर पैरेलल कोई और एग्जाम का तैयारी करते हैं, फॉर्म भरे हैं तो तैयारी कर लीजिए, क्योंकि समय इसमें बहुत ज़्यादा लगता है। क्योंकि 2021 का बारह सौ बासठ का भी टाइपिंग नहीं हुआ, फाइनल ज्वाइनिंग समझो कि इक्कीस पाँच छब्बीस हो सकता है पच्चीस में ही हो, तो चार पाँच साल लग जाता है एक वैकेंसी क्लियर कराने में यूपी में। तो ये प्रॉब्लम है सरकार की, हमारी कोई समस्या नहीं है। हम आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है बता रहे हैं, पहुंचा रहे हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ।